आज हम लोग बात करेंगे WordPress 6.3 के बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स, WordPress, ब्लॉगिंग के रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस बनाता रहता हूँ। WordPress 6.3 आ चुका है तो इसके कुछ नए फीचर्स देखते हैं कि काम का है, कब आपको अपग्रेड करना चाहिए, सब कुछ बताऊंगा मैं आज के इस क्विक वीडियो में। तो ये रही मेरी वेबसाइट KP test host 2। फिलहाल ये अभी होस्टिंगर पर होस्टेड है। इसको मैंने यहाँ पर WordPress 6.3 बीटा को इंस्टॉल कर दिया है। जब तक आप लोग ये वीडियो देखोगे शायद से तब तक स्टेबल वर्जन आ चुका होगा। एंड यहाँ पर हम लोग सबसे पहले जो इसमें नई चीज़ आई है वो मैं आपको बताता हूँ क्विकली, वो है पैटर्न ब्लॉक्स को सेव करना और रीयूजेबल ब्लॉक्स को सेव करना। तो जैसे अभी मैंने यहाँ पर कुछ एक इंसर्ट कर देता हूँ call to action, let's suppose this, ठीक है। तो ये रहा contact us, get in touch, visit the link below. ये मैंने अपना ही एक पैटर्न बना दिया है, क्लिक here, ठीक है। तो अगर मुझे एफिलिएट क्लिक करना है तो ये मैंने अपना एक पैटर्न बना दिया है। I will go here, ये मेरा ग्रुप है, यहाँ पर जा कर के क्रिएट पैटर्न और रीयूजेबल ब्लॉक, इस पर मैं क्लिक करूँगा and I can create a pattern. तो ये जो सिंक पैटर्न है ये रीयूजेबल ब्लॉक्स में आ जाता है और ये जो नॉन सिंक पैटर्न है ये नॉन रीयूजेबल ब्लॉक में आएगा। जैसे यहाँ पे मैं डाल देता हूँ नॉन सिंक पैटर्न क्रिएट। तो अब मैं इसको कहीं पर भी यूज़ करूँगा, कुछ भी अगर मैं चेंजेस करूँगा तो वो सारे ब्लॉक्स में रिफ्लेक्ट नहीं करेगा। वहीं पर ही अगर कोई मैं ऐसा पैटर्न क्रिएट करता हूँ, जैसे मान लेते हैं मैं यहाँ पर एक डिस्क्लेमर बना देता हूँ, ठीक है, कोट डिस्क्लेमर, और यहाँ पर मैं जो भी मुझे डिस्क्लेमर अपना लिखना है वो लिख देता हूँ। And now I want this कि जब भी मैं इस ब्लॉक पे चेंज करूँ सारे ब्लॉक पर वो चेंज होना चाहिए। तो वो रीयूजेबल ब्लॉक में आता है, तो I will go here, I will click reusable block, sync, and then यहाँ पर जा करके डिस्क्लेमर ब्लॉक। तो अब मैं किसी भी एक ब्लॉक पे चेंज करूँगा तो सभी पे चेंज होगा। एंड इसमें अगर मैं जैसे ही इंसर्ट करूँगा और यहाँ पर अगर मैं कुछ भी चेंज करूँगा तो सब में चेंज नहीं होगा। इसको इंसर्ट करना काफ़ी ईजी है। I will go to here and then plus, यहाँ पर मेरे रीयूजेबल ब्लॉक्स आ जाएंगे। फिर जैसे कि डिस्क्लेमर ब्लॉक मैंने बनाया, उसी तरीके से कॉन्टैक्ट अस मैंने बनाया है। तो एक अगर मैं कॉन्टैक्ट अस पे चेंज करूँगा तो सभी कॉन्टैक्ट अस पे मेरा चेंज हो जाएगा, that is reusable blocks. इसके बाद अगर मैं यहाँ पे वापस जाऊँ एंड then patterns पे, माई पैटर्न्स जो मैंने यहाँ पे बनाए हैं ये सब नॉन सिंक पैटर्न है। तो मतलब मैं इसको यहाँ पे इंसर्ट करूँगा, कुछ भी चेंज करूँगा तो बाकी पेजेस पे वो चेंजेस नहीं होंगे। इसके बाद जो आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगा वो मिलेगा आपको राइट हैंड कॉलम पे। यहाँ पे कुछ स्लाइडर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे मैं स्टाइल पे जाऊँगा, ये स्टाइल वाली विंडो है। Then यहाँ पर जो पैडिंग के लिए अभी तक यहाँ पर आपको मैनुअल नंबर्स देखने को मिलते थे, अब you can just do this. तो ये थोड़ा ईजी हो चुका है मार्जिन्स के लिए, पैडिंग्स के लिए, बॉर्डर्स के लिए you can have this.
पहले से थोड़ा ज़्यादा अच्छा हो चुका है। फॉर this styling जो इनकी है वो ओवरऑल थोड़ी अच्छी हो चुकी है। रेडियस, तो you can just play around with the settings. Then हमारे पास यहाँ पर एक डिटेल्स ब्लॉक है, मैं डिटेल्स ब्लॉक को ऐड करता हूँ। बेसिकली एक अकॉर्डियन टाइप है, तो जैसे यहाँ पर मैं प्रोज डाल देता हूँ एंड then मुझे अगर यहाँ पर कुछ भी ड्रॉप डाउन में डालना है तो I can have that pros, good speed, light speed servers, customer support. तो I can have something like this. या अगर मुझे कुछ भी ड्रॉप डाउन में डालना है टू सेव my time, और इसके अंदर हम लोग दूसरे एलिमेंट्स भी डाल सकते हैं। For example I can add image. तो एक बार हम लोग यहाँ पर इसको प्रीव्यू करके देख लेते हैं। प्रीव्यू इन न्यू टैब, ये रहा नीचे अकॉर्डियन डिटेल्स वाला जो टैब है वो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। Then यहाँ पर हमें एक फुट नोट का ऑप्शन मिलेगा। फॉर एग्जांपल ये रहा, यहाँ पर मुझे एक फुट नोट को सेट करना है। I will go here, footnote पे जाऊँगा मैं एंड then यहाँ पर मैं उसका लिंक ऐड कर दूंगा जो भी है। तो जैसे फिलहाल के लिए मैंने ये वाला लिंक ऐड कर दिया है। तो इस तरीके से यहाँ पे फुट नोट को हम लोग ऐड कर सकते हैं एंड then वो हमें कुछ let's go here इस तरीके से दिखेगा। तो अगर आपको लिंक्स वगैरह ऐड करने हैं, हमने काफ़ी सारे बुक्स में देखा होगा कि कुछ इस तरीके से वो लोग फुट नोट दे देते हैं 1 2 3 करके। तो ये जो दिख रहा है आपको, let me zoom on to this one, ये इस पर जैसे ही कोई भी क्लिक करेगा वो सीधे नीचे चले आएगा। प्रीव्यू करके देखते हैं हम लोग। अब हम लोग जाते हैं इसको प्रीव्यू पर, ये रहा। तो यहाँ पर जैसे ही कोई भी क्लिक करेगा वो चला जाएगा नीचे here on this link. तो इस तरीके से footnotes you can add now. तो ये थे कुछ मेन चेंजेस जो मैक्सिमम यूजर्स के लिए रहेंगे। बाकी जो इसमें मेजर चेंजेस हुए हैं WordPress 6.3 पे, वो हुआ है एडिटर साइड पे। full site editing करके जो चीज़ है उसके ऊपर हुआ है, जो मैक्सिमम लोग अभी यूज़ भी नहीं कर रहे हैं। मुझे भी कुछ इतना खास पसंद आया नहीं है, लेकिन मैं आपको क्विकली बता देता हूँ ताकि इन फ्यूचर आपको पता रहे कि क्या चल रहा है WordPress की फील्ड में। तो मैं चले जाता हूँ अपीयरेंस पे, एडिटर पे, एंड ये रहा मेरा full site editing यहाँ पे खुल चुकी है। कुछ इस तरीके से दिखेगा यहाँ पर। अब लेफ्ट हैंड साइड पे आपको बहुत सारी और भी चीज़ें दिखेंगी। पहले से पैटर्न्स था, टेम्पलेट्स थी, अब नेविगेशन स्टाइल्स, पेजेस, ये सब आपको दिखेगा। तो नेविगेशन पे you can just set the menu here. जैसे कि यहाँ पे पेज लिस्ट है, हेलो वर्ल्ड है, तो ये सब मैंने सेट करके रखा है। मैं चाहूँ तो यहीं से इसको डिलीट कर सकता हूँ। कुछ इस तरीके से I can edit it. तो ये मेरे लिए हेडर की एडिट का ऑप्शन आ चुका है। तो थोड़ा यहाँ पर इसको इजी करने की कोशिश करी गई है। एंड then यहाँ पर आपको ये ऊपर कमांड सेंटर मिल जाएगा। You can go anywhere from here. जैसे अगर मैं स्टाइल्स टाइप करूँ तो मैं स्टाइल्स पे जा सकता हूँ एंड this रहा, ये यहाँ पर मेरा स्टाइल्स खुल गया है। उसी तरीके से I can go anywhere I want to. Pages पे जाना है, I can add a new page. तो ये कमांड सेंटर यहाँ पर आ चुका है। Let's go back and navigation में बेसिकली मेन्यू की पूरी सेटिंग्स आप लोग यहाँ से कर सकते हो, उसको अरेंज वगैरह कर सकते हो। जो भी आपको ऐड वगैरह एलिमेंट वगैरह करना है वो सब यहाँ से हो जाएगा। You can easily do it from here. Social icons add हो गए, प्लस कर देता हूँ मैं। Let's add WordPress.
तो we can add something like this, और मतलब you can play around. तो नेविगेशन का ऑप्शन है इसमें। Then let's go back, styles. Styles में स्टाइल्स मुझे अच्छा लगा है कि just I can select the theme of my website, कि अगर मुझे ये वाले थीम चाहिए तो ये वाली थीम आ जाएगी। एंड then इस पर I can go to style books, ये मुझे सब बता देगा कि हेडिंग्स कौन से फॉर्मेट में आएगी, पैराग्राफ कैसे दिखेगा, इमेज कैसे दिखेगी, गैलरी कैसे दिखेगी। तो एक स्टाइल की इन्होंने यहाँ पे डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट मुझे बना के दे दी है कि अगर मैं इस स्टाइल के साथ में जाता हूँ तो कैसा दिखेगा। If I can go with this marigold तो कैसा रहेगा for the headings and for different things. तो I can just edit it if I want to, कि अगर मुझे यहाँ पर कुछ और चाहिए हेडिंग्स में तो वो मैं देख सकता हूँ, लिस्ट में कुछ और स्टाइल चाहिए तो हर चीज़ का यहाँ पर I can define that style theme, style template for my website. ये अभी मैक्सिमम थीम्स में ये सब सपोर्टेड नहीं रहेगा, ये सिर्फ कुछ ही थीम्स है जो अभी full site editing को सपोर्ट कर रही है, मैक्सिमम लोग इसका यूज़ भी नहीं करेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर पेजेस। पेजेस यहाँ पे सिंपली हम लोग नए पेजेस को ऐड कर सकते हैं। You can add a new page, test page, create draft. तो यहाँ पर मेरा टेस्ट पेज आ चुका है। full site editing में यहाँ पर इस तरीके से उसका इंटरफेस दिखेगा। I can add यहाँ पर जो भी मुझे करना है, कॉन्टैक्ट अस, तो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ। इसके बाद टेम्पलेट्स तो पहले भी थी तो इस पर मैं ज़्यादा नहीं जाऊँगा। पैटर्न्स है then again जो मैंने वहाँ पर Block editor पे बताया था वो यहाँ पर भी आपको सारे पैटर्न्स मिल जाएंगे। If you want, sink वाले कौन से हैं, आपके कौन से हैं, वो सब यहाँ से आप लोग देख सकते हो। उसको एडिट वगैरह भी we can do it. Apart from this PHP 5 का यहाँ पे सपोर्ट ड्रॉप हो चुका है, जो कि अच्छी बात है, काफ़ी पुराना वर्जन हो चुका था। अब PHP 8.1 पे अगर आप लोगों का सर्वर है तो वो बेस्ट रहेगा। एंड यहाँ पे काफ़ी सारे परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट भी किए गए हैं। 170 plus performance updates are here, which is really nice to have these improvements. So ये था WordPress 6.3 के बारे में कि आपको इसको अपग्रेड करना चाहिए। मेरे हिसाब से एक हफ्ते और रुक जाना, जब तक इसका WordPress का 6.3.1 वाला वर्जन कुछ नहीं आ जाए तब तक रुक जाना। इतनी भी मतलब कुछ मेजर अपडेट्स नहीं है कि अभी नहीं करोगे तो you will be in a huge risk. थोड़े टाइम रुक सकते हो ताकि जो भी बग्स वगैरह हों वो फिक्स हो जाए, एकदम से इमीडिएटली अपडेट मत करना। बट अपार्ट फ्रॉम that मुझे ऐसे अभी कोई बहुत अच्छे फीचर्स नहीं मिले। ज़्यादातर यहाँ पे चेंजेस full site editing पे किए गए हैं जो मैक्सिमम लोग यूज़ नहीं करते हैं, जो मैक्सिमम थीम सपोर्ट नहीं करती है। So do let me know your opinions about WordPress 6.3। Video अच्छा लगा तो थम्स अप दे देना, कमेंट कर देना। It really helps me a lot, it motivates me, and I will see you guys in the next one. Goodbye.